नमस्कार, मैं Deepanker Mishra एक बार फिर से आप सभी लोगों का इंडिया के सबसे बड़े ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म Unacademy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं। आज हम लोग MIXTURE ALLIGATION की क्लास करेंगे। MIXTURE ALLIGATION मैथ का सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक है, मोस्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक है। क्या मेरी आवाज आप लोगों को क्लियर आ रही है? एक बार फटाफट सभी लोग मुझको जरा रिप्लाई कर दें। मोस्ट मोस्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये, एक मात्र ऐसा टॉपिक है जिसको पढ़ते ही आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है। ठीक है, तो आज हम लोग बेसिक से पढ़ेंगे। हाँ जी, क्या मेरी आवाज आप लोगों को क्लियर सुनाई पड़ रही है? एक एक बार बेटा जरा सभी लोग रिप्लाई करिए। मैं Deepanker Mishra Unacademy Plus पे रेगुलर लाइव पढ़ाता हूँ। साढ़े नौ बजे मैं आप लोगों को रेगुलर जो है क्लास देता हूँ। यहाँ पे साढ़े नौ बजे मैं आप लोगों से रेगुलर मिलता हूँ। रेगुलर मेरी यूट्यूब के पे मेरी रात में साढ़े नौ बजे क्लास होती है। दीपांकर लाइव मेरा रेफरल कोड है, दीपांकर लाइव मेरा रेफरल कोड है। आप इस रेफरल कोड का यूज करेंगे, आपको फीस वगैरह में इंस्टेंट डिस्काउंट मिलता है। मुझे बताइए क्या मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है? मुझे किसी का भी रिस्पॉन्स नहीं दिख रहा है। एक बार जरा आप लोग रिप्लाई करिए मुझको। हाँ, मेरी आवाज़ आ रही है आप लोगों के पास? अगर आप Unacademy पे सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो मैं बता दूं कि मेरा नया टॉपिक स्टार्ट हुआ है रेशियो, जिसमें मैं MIXTURE ALLIGATION आज से स्टार्ट किया हूं। आज उसकी पहली क्लास हुई है। आज मैं उसका आपको एक इंट्रोडक्शन कराने वाला हूं MIXTURE ALLIGATION का, बिल्कुल बेसिक से मैं पढ़ाऊंगा। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं। तो ये रहा मेरा पहला क्वेश्चन। अगर आप लोगों में से कोई भी स्टूडेंट अगर प्लस सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना चाहता है तो वो मेरे रेफरल कोड का यूज कर सकता है। हाँ जी, आप सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर चैट बॉक्स में लिखेंगे, चैट बॉक्स में इसका आंसर लिखेंगे।
हाँ जी, मेरी आवाज आ रही है? चलिए ये करते हैं क्वेश्चन। दो सौ ग्राम की मिश्र धातु में जस्ता और तांबा पांच अनुपात तीन के अनुपात में है। इसमें कितने ग्राम तांबा मिलाया जाए ताकि यह अनुपात तीन अनुपात पांच हो जाए? इसमें पांच अनुपात तीन के अनुपात में है। तो देखिए इसको सबसे पहले कैसे करेंगे, रेशियो वाले मेथड से हम लोग करते हैं इसको। फाइव रेशियो थ्री, ये किस चीज का है? जिंक है, जिंक है और कॉपर है। स्टार्टिंग में कितना था? फाइव रेशियो थ्री है। फिर कह रहा है कि दो सौ ग्राम का मिश्रण था जिसमें पांच अनुपात तीन के अनुपात में how much gram of copper be added to make ratio of three ratio five. इसमें कितना ग्राम कॉपर मिला दिया जाए, कितना ग्राम कॉपर मिला दिया जाए कि रेशियो थ्री रेशियो फाइव हो जाए। कॉपर मिलाने की बात हो रही है, मेरी बात को गौर से सुनिएगा, इसमें कॉपर मिलाने की बात हो रही है। तो याद रखिए कॉपर मिलाया जाएगा, इसका मतलब क्या होगा? कॉपर अगर मिलाया जाएगा इसका मतलब क्या होगा? जिंक की क्वांटिटी सेम रहेगी। How much gram copper be added, copper मिलाया जा रहा है इसका मतलब जिंक की क्वांटिटी सेम रहेगी। जिंक यहाँ पे पांच है, यहाँ पे तीन है, तो यहाँ पे तीन से मल्टीप्लाई कर दूं, यहाँ पे पांच से कर दूं, तो पंद्रह पंद्रह बराबर हो जाएगा, इसमें तीन से और इसमें भी पांच से। तो ये देखिए ये रेशियो कितना बन गया, फिफ्टीन रेशियो नाइन, और ये वाला रेशियो कितना बन गया, फिफ्टीन रेशियो ट्वेंटी फाइव। अब देखिए स्टार्टिंग में सभी लोग जरा मुझे एक एक बार चैट बॉक्स में मुझे रिप्लाई कर दें, बताएं क्या मेरी आवाज बेटा क्लियर आ रही है? लेफ्टिनेंट रीतम <clears throat> हेलो, मेरी आवाज आ रही है बेटा? एक बार जरा क्लियर बताइएगा। स्टार्टिंग में देखिए यहां पर कितने ग्राम है, दो सौ ग्राम है। कितने ग्राम है, दो सौ ग्राम है। तो पंद्रह और नौ, ठीक है, पंद्रह और नौ इनको जोड़ेंगे कितना हो गया, चौबीस। स्टार्टिंग में कितना था, चौबीस ग्राम। चौबीस ग्राम की वैल्यू कितने के बराबर है, दो सौ ग्राम के बराबर है। चौबीस ग्राम की वैल्यू कितने के बराबर है, दो सौ ग्राम के बराबर है। अब आपसे पूछा जा रहा है कितने ग्राम तांबा मिलाया जाए, ठीक है, कितना कॉपर मिलाया गया है, नौ से पच्चीस पे आ गए, कितना बढ़ा बेटा, सोलह बढ़ा। तो सोलह यूनिट की वैल्यू हम लोग निकाल लेंगे। सोलह यूनिट की वैल्यू निकाल लेंगे तो दो सौ बटे twenty four into sixteen, eight two जा सिक्सटीन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, मतलब चार सौ बटे तीन। फोर हंड्रेड बाई थ्री को हम लोग क्या लिखेंगे, one thirty three whole one by three लिखेंगे। लेफ्टिनेंट रीतम, सोहित सिंह, माया यादव, Brahma Prakash Yadav, very good. तो ये बहुत ही बेसिक से मैंने बताया है रेशियो के मेथड से। ये बताइए क्या ये बात समझ में आ गई है? जिन लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया है वो लोग फटाफट वाई लिख दें एक एक बार, वो सभी लोग एक एक बार वाई लिख दें, मुझको बता दें कि ये क्वेश्चन समझ में आ गया है। अब मैं अगला क्वेश्चन कराऊंगा। मैं बता दूं Unacademy के लर्निंग ऐप पे, Unacademy के लर्निंग ऐप पे साढ़े दस बजे रात में मेरी क्लास होती है। Unacademy के लर्निंग ऐप पे रात में साढ़े दस बजे मेरी क्लास होगी, जिसमें आज मैं पूरी मैथ के टॉप पच्चीस मिसलेनियस क्वेश्चन का डिटेल डिस्कशन कराने जा रहा हूं। पच्चीस मिसलेनियस क्वेश्चन का डिटेल डिस्कशन कराऊंगा। अगर आपका एग्जाम लगा हुआ है, अगर आपका पेपर पास में है, तो आप इस क्लास को मेरी अटेंड करिए। ये पच्चीस क्वेश्चन आपकी मैथ के सभी पच्चीस चैप्टर को कवर करेंगे। हाँ, तो ये सेकंड क्वेश्चन है MIXTURE ALLIGATION का। seven hundred twenty-nine milliliters of a mixture contain milk and water in the ratio seven ratio two. How much more water is to be added to get a new mixture containing milk and water in the ratio seven ratio three? ये दिया गया है। सभी लोग इसका आंसर तुरंत करिए बिना लेट किए। देखो सब, अब इसके बाद देखो मिल्क और वाटर कितना रेशियो दिया गया है, seven ratio two. How much more water is to be added then the ratio becomes milk and water seven ratio three. आपसे वाटर पूछा जा रहा है कितना पानी मिलाया जाए, कितना पानी मिलाया जाए। पानी मिलाया जाएगा तो पानी की क्वांटिटी बढ़ेगी, मिल्क की क्वांटिटी सेम रहेगी। तो मिल्क की क्वांटिटी देखो यहां भी सात है, यहां भी सात है, मिल्क की क्वांटिटी सेम है। शुरुआत में मिक्सचर देखिए सेवन और टू कितना हो गया नाइन, सात और दो नौ, नौ की वैल्यू कितनी हो गई सेवन ट्वेंटी नाइन के बराबर हो गई। इक्यासी टाइम्स हो गया, इक्यासी टाइम हो गया। आपसे पूछा जा रहा है कि पानी कितना मिलाया जाए, दो से तीन पे आए तो वही एक यूनिट की वैल्यू इक्यासी के बराबर है, यानी इक्यासी लीटर इक्यासी एम एल मिलाया गया। कर लेंगे सभी लोग। जिन लोगों का ये कॉन्सेप्ट क्लियर है वो लोग मुझे तुरंत रिप्लाई करें, बताएं कि ये इस बात समझ में आ गई है आपको। फटाफट सभी लोग एक एक बार मुझको रिप्लाई करिए, बिल्कुल भी कंजूसी मत करिए रिप्लाई करने में, मुझे तुरंत बताइए। अगला देखिए, थर्ड क्वेश्चन देखिए। In one kilogram of mixture of sand and iron, twenty percent is iron. How much sand should be added so that the proportion of iron becomes ten percent? आया नहीं आप लोगों का रिप्लाई? हाँ, वेरी गुड। सभी लोग बताते रहिए, समझ में ना आए तो प्लीज मुझे बताइएगा कि सर नहीं आया, मैं फिर से बता दूंगा। अब इसको लगाने के कई सारे तरीके हैं। मैं आपको सबसे पहले बेसिक रेशियो वाला मेथड बताता हूं, बेसिक मेथड, रेशियो मेथड।
इसको पहले हम लोग रेशियो मेथड से देखेंगे। आयरन, आयरन मतलब लोहा, सैंड बालू। आयरन कितने परसेंट है? Twenty percent. अगर ट्वेंटी परसेंट आयरन है तो सैंड कितना होगा? Eighty percent. Twenty iron sand eighty, ratio निकालेंगे वन रेशियो फोर, कितना हो जाएगा? One ratio four. ये बात आ गई समझ में। फिर देखो अब आपसे कह रहा है कि कितना सैंड और मिला दिया जाए, कितनी बालू और मिला दी जाए कि ये रेशियो टेन परसेंट हो जाए, मतलब आयरन टेन परसेंट हो जाए। एक ही बताओ, आयरन अगर टेन परसेंट हो जाएगा तो सैंड कितना हो जाएगा? Ninety percent. Ten और नाइंटी इनका रेशियो निकालेंगे तो वन रेशियो नाइन हो जाएगा। कितना हो जाएगा? One ratio nine. ठीक है, अब देखिए क्या मिलाया गया है, सैंड मिलाया गया है, यानी बालू मिलाई गई। बालू मिलाई गई तो इसका मतलब आयरन की जो क्वांटिटी है वो दोनों जगह क्या होगी? सेम होगी, तो उसके साथ कोई चेंज नहीं होगा, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। ठीक है, अब यहां पर देखो कितना <clears throat> आपसे पूछा गया है, टोटल कितना था? <clears throat> One kilogram MIXTURE था, चार और एक पांच, पांच यूनिट की वैल्यू वन किलोग्राम के बराबर है। सैंड बताइए चार यूनिट से नौ यूनिट पे आ गए, कितना बढ़ा? पांच यूनिट, तो पांच यूनिट की वैल्यू जाहिर सी बात है भाई वन किलोग्राम के बराबर होगी। वन किलोग्राम आंसर हो गया इसका। सिंपल है, कर लेंगे सभी लोग, कोई कंफ्यूजन है तो पूछिए मुझसे। अगला देखिए, अट्ठाईस परसेंट इथेनॉल घोल प्राप्त करने के लिए बीस परसेंट इथेनॉल घोल को चालीस परसेंट इथेनॉल घोल के साथ किस अनुपात में मिलाया जाना चाहिए? किस अनुपात में मिलाया जाना चाहिए, आपसे पूछ रहा है। अट्ठाईस परसेंट इथेनॉल घोल प्राप्त करने के लिए बीस परसेंट इथेनॉल घोल को चालीस परसेंट। अच्छा है, इस इस वाले क्वेश्चन को एक मिनट, इस वाले क्वेश्चन में जरा आप लोग मुझको ये बताइए, क्या ये क्वेश्चन समझ में आ गया है? माया, निखिल, सभी लोग बताइए जरा। हाँ एक मिनट, अट्ठाईस परसेंट इथेनॉल घोल को प्राप्त करने के लिए बीस परसेंट इथेनॉल घोल को चालीस परसेंट इथेनॉल घोल के साथ किस अनुपात में मिलाया जाना चाहिए? मतलब पहले था बीस परसेंट, बाद वाला कितना है चालीस परसेंट। इन दोनों को किस अनुपात में मिला दें कि जो MIXTURE बनता है, कि जो MIXTURE बनता है, MIXTURE में एथेनॉल का परसेंटेज कितना हो जा रहा है? अट्ठाईस परसेंट।
चालीस से अट्ठाईस माइनस करो, बारह बचेगा। अट्ठाईस से बीस माइनस करो, कितना आएगा? एट। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर टू ज़ा एट, थ्री रेशियो टू होगा। वेरी गुड माया, माया का बिल्कुल सही आया है, थ्री रेशियो टू। बताइए किसी स्टूडेंट को कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं। मेरी Unacademy के लर्निंग ऐप पे साढ़े दस बजे क्लास होगी रात में, जिसमें मैं आज पच्चीस मिसलेनियस क्वेश्चन का डिस्कशन कराऊंगा। ये पच्चीस क्वेश्चन आपके सभी पच्चीस चैप्टर को कवर करेगा। और अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट जो बिल्कुल बेसिक से मैथ पढ़ना चाहता है वो मेरे रेफरल कोड का यूज कर सकता है। दीपांकर लाइव मेरा रेफरल कोड है, दीपांकर लाइव, दीपांकर लाइव मेरा रेफरल कोड है। आप में से कोई भी स्टूडेंट जिसको जरूरत है वो मेरे इस रेफरल कोड का यूज कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। दो मिश्रण ए और बी में क्रमशः तीस परसेंट और अस्सी परसेंट दूध है, जिनको मिलाने पर प्राप्त मिश्रण में पचास परसेंट दूध होता है। मिश्रण में ए और बी की मात्रा का अनुपात ज्ञात करें। हाँ जी बताइए क्या आंसर होगा इसका? तीस परसेंट और अस्सी परसेंट, तीस परसेंट और अस्सी परसेंट, दो मिश्रण है ए और बी में क्रमशः तीस परसेंट और अस्सी परसेंट दूध है, जिनको मिलाने पर प्राप्त मिश्रण पचास परसेंट प्राप्त होता है। ठीक है, अस्सी से पचास माइनस करेंगे कितना आएगा? तीस। पचास से तीस माइनस करेंगे कितना आएगा? बीस। ये जीरो जीरो कट जाएगा, कितना आ जाएगा? थ्री रेशियो टू, तीन अनुपात दो। बताइए दोनों ऑप्शन सही है यहाँ पर, बी और डी सेम है, हाँ दोनों सही है। कर लेंगे, कोई कंफ्यूजन वगैरह है तो पूछिए आप लोग, कोई भी डाउट वगैरह है तो पूछ सकते हैं। इसको करते हैं। तीन समान क्षमता की बोतलों में दूध तथा पानी के मिश्रण का अनुपात two ratio one ratio three ratio seven है।
ये ऐसे दिया गया है, two ratio one, three ratio seven, four ratio eleven, ये ऐसे, ये बीच में कॉमा लगा हुआ है, ठीक है। Two ratio one, three ratio seven और फोर रेशियो इलेवन है। इन तीन बोतलों को एक बड़ी बोतल में खाली कर दिया जाता है, तो बड़ी बोतल में दूध और पानी का अनुपात ज्ञात करें। बताइए इसका आंसर क्या आएगा। इसका आंसर याद रखिए, इधर देखो, पहले रेशियो कितना था, two ratio one. Three bottles are equal capacity, तीनों की क्षमता समान है, मिल्क एंड वाटर। दो और एक तीन, सात और तीन दस, ग्यारह और चार पंद्रह, ठीक है, तीन दस और पंद्रह। अब देखो इनका हम लोगों ने एल सी एम ले लिया, कितना हो गया तीस। यहाँ पे टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे थ्री से करेंगे, यहाँ पे टू से करेंगे, दस तीन और दो, ठीक है। ये याद रखिए टेन थ्री और टू, इनका इससे देखो क्या होगा कि ये तीनों वैल्यू बराबर हो गई, तीस तीस और तीस। क्यों किया है इसमें ऐसा, क्यों किया? क्योंकि इसकी हमको इक्वल कैपेसिटी बतानी है, समान क्षमता बतानी है। तो देखो टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी, टेन से दोनों में मल्टीप्लाई करेंगे टेन टू या ट्वेंटी, और ये कितना हो जाएगा टेन, थ्री से करेंगे थ्री थ्री जा नाइन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, फोर टू जा एट, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू। हाँ, अब देखो बीस और नौ उनतीस और आठ सैंतीस, बीस बीस चालीस और दस पचास और तीन तिरपन, सैंतीस रेशियो तिरपन आ जाएगा। बताइए क्या ये बात समझ में आई है आप लोगों को? हाँ निखिल बिल्कुल सही बोला है आपने। माया बताओ मुझको ये बात समझ में आई? निखिल और माया तुम दोनों लोग बताओ जल्दी से, ये क्वेश्चन समझ में आ गया है? अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन देखो, पचास लीटर के मिश्रण में दूध और पानी का रेशियो थ्री रेशियो टू है, दोनों का एक समान अनुपात बनाने के लिए इसमें कितना पानी मिलाया जाना चाहिए? पहले रेशियो कितना था थ्री रेशियो टू, दोनों का अनुपात समान बनाना है वन रेशियो वन। फटाफट आंसर करो तुम लोग, फटाफट आंसर करो, बताओ, रुको मत बिल्कुल भी।
मिल्क और वाटर, पहले रेशियो इतना था, इनिशियल में इतना था, फाइनल में इतना हो गया। क्या मिलाने की बात हो रही है? दोनों का एक समान बनाने के लिए कितना पानी मिलाया जाए, पानी मिलाने की बात हो रही है, इसका मतलब मिल्क की क्वांटिटी सेम रहेगी, यानी यहां पर तीन से मल्टीप्लाई, यहां पर तीन से मल्टीप्लाई, यानी ये कितना हो गया थ्री रेशियो थ्री। पचास लीटर का मिश्रण था, तीन और दो पांच, पांच की वैल्यू पचास लीटर, टेन टाइम हो गया, तो वाटर कितना बढ़ा, दो से तीन, एक की वैल्यू दस, ए आ जाएगा, टेन आएगा, टेन आएगा। बताओ आया समझ में? सी कैसे हो जाएगा? सी नहीं होगा। निखिल तुम बताओ अपना कितना आ रहा है? <clears throat> Unacademy के लर्निंग ऐप पे, Unacademy के लर्निंग ऐप पे मेरी साढ़े दस बजे रात में क्लास होती है, जिसमें मैं आपको बिल्कुल बेसिक से मैथ पढ़ा रहा हूँ। आप ज्वाइन कर सकते हैं, ये मेरी स्पेशल क्लास है, फ्री वाली क्लास है। निखिल तुमको भी ज्वाइन करना है, बाकी माया तो रेगुलर आती पढ़ने, और भी बच्चे रेगुलर आते हैं पढ़ने। ये स्पेशल क्लास है, इसमें मैं आज पच्चीस मिसलेनियस क्वेश्चन का डिस्कशन कराऊंगा। ये पच्चीस क्वेश्चन आपके सभी पच्चीस चैप्टर को मैथ के कवर करेंगे। हाँ, अगला क्वेश्चन आइए। तीन बर्तन के समान मिश्रण में दूध और पानी का रेशियो ये दिया जाए, सभी मिश्रणों को एक साथ मिला दिया जाए तो मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात। एक चीज देखिए, three pots contain equal mixture, तीनों की क्वांटिटी सेम है, four ratio one, five ratio two, six ratio one, चार और एक पांच, पांच और दो सात, छह और एक सात। हाँ, समान क्षमता है। अब यहां पर देखो, बराबर करने के लिए इसमें सेवन से मल्टीप्लाई, इसमें पांच से मल्टीप्लाई और इसमें पांच से मल्टीप्लाई, सात से करेंगे तो ये ये देखो सारे पैंतीस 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 बराबर हो गए। तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन वन जा सेवन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव वन जा फाइव। अब देखो सारे बराबर हो गए, आठ पाँच तेरह, तीन तीन दो पाँच, दो सात और एक आठ, तिरासी। देखो तिरासी आ गया, तिरासी इसी में है तो बी हो जाएगा बस, और इसमें कुछ करना ही नहीं है। अच्छा, आठवें का बी निखिल ने बोला है, वेरी गुड निखिल। दस सात सत्रह पाँच बाईस हो जाएगा। <clears throat> देख लो, इन क्वेश्चन से डरना नहीं है, कुछ भी दम नहीं है इसमें, इसमें बिल्कुल भी दम नहीं है।
अगला देखो, एक दूध वाले ने पंद्रह किलोग्राम दूध खरीदा और तीन किलोग्राम पानी उसमें मिला दिया। अगर मिश्रण की प्रति किलोग्राम कीमत बाईस रुपए होती है तो दूध की प्रति किलोग्राम लागत कीमत क्या है? दूध की प्रति किलोग्राम लागत कीमत क्या है, ये बताना है। हाँ जी बताइए। अब फटाफट आंसर करो इसका, अब मैं वेट कर रहा हूं तुम लोगों का, बहुत देर से पढ़ा रहा हूं। अब इसका आंसर पहले आप लोग करेंगे तब मैं बताऊंगा। हाँ <laughs> देखो पंद्रह किलोग्राम है, अगर अगर आप इसको ALLIGATION से लगाना चाहते हैं तो ऐसे कर सकते हैं। अभी तक आंसर नहीं मिला मुझे किसी का भी। पंद्रह किलोग्राम दूध था, तीन किलोग्राम पानी था, दोनों को मिला दिया गया तो एक मिश्रण बनता है। मिश्रण जो बनता है, यहां पर बोला जा रहा है a milkman bought fifteen kilogram, okay. अगर इसकी सबकी कॉस्ट अगर हमने ये मान ली, याद रखिए ये ALLIGATION इसमें मत लगाइएगा इस तरीके से, गलत हो जाएगा। पहले तो आंसर आप लोग बताओ जरा मुझे, किसी का आया कि नहीं आया। एट बी, बहुत बढ़िया। नहीं एट्थ वाला नहीं है, नाइन्थ वाले का बताइए आंसर। निखिल, माया, सभी लोग बताओ। सुन लीजिए सभी लोग, Unacademy के लर्निंग ऐप पे मैं साढ़े दस बजे आप लोगों को मिलूंगा। आज मैं पच्चीस मिसलेनियस क्वेश्चन का डिटेल डिस्कशन कराने वाला हूं। आप में से कोई भी स्टूडेंट जो Unacademy पे प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है वो मेरा रेफरल कोड दीपांकर लाइव का यूज करेगा, उसको फीस में टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। और मेरा नया बैच अभी स्टार्ट हो चुका है, नया बैच स्टार्ट हुआ है जिसमें मैं बिल्कुल बेसिक से मैथ पढ़ा रहा हूँ। और बढ़िया बात क्या है कि उसमें मैंने MIXTURE ALLIGATION ही स्टार्ट किया। तो आज की क्लास में यहीं तक रखता हूँ, टाइम ओवर हो गया है। कल मैं इसी के आगे पढ़ाऊंगा। ये जो क्वेश्चन है ये आप लोगों का होमवर्क है, इसको आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में मुझे इसका आंसर भेजेंगे। कमेंट सेक्शन में आप सभी लोग इसका आंसर भेजेंगे। मैं कल साढ़े नौ बजे इसी के आगे कंटिन्यू करूंगा। ये नाइन्थ नंबर है, इसी के आगे नाइन्थ बताऊंगा, फिर टेंथ बताऊंगा, फिर इलेवेंथ ट्वेल्थ ऐसे चलूंगा। ठीक है, अब यहाँ का टाइम ओवर हो गया है, मेरी अगली क्लास है साढ़े दस बजे, उसमें आप सभी लोग आइए, मैं आपसे फिर से मुलाकात करता हूँ साढ़े दस बजे। ठीक है, मैं अपने एक ग्रुप का आप लोगों को लिंक भेज दे रहा हूँ। अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट जो मेरा ग्रुप ज्वाइन करना चाहता है, ठीक है, वो मेरे ग्रुप में आ सकता है। ये मैंने अपने ग्रुप का लिंक आप लोगों के साथ शेयर कर लिया है, ये मेरे ग्रुप का लिंक है। अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट मेरा ग्रुप ज्वाइन करना चाहता है तो आ सकता है, और अगर सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो इस ग्रुप पे आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं। Thank you, thank you so much everyone, bye bye, नमस्कार। कल फिर मिलते हैं। अभी मैं साढ़े दस बजे Unacademy के लर्निंग ऐप पे आपसे फिर से मुलाकात करता हूँ।